दोस्तों, आपका स्वागत है एक बार फिर से हमारे YouTube channel the honest में। तो दोस्तों, आज के वीडियो में हम जानेंगे श्रीनगर की 10 सबसे खूबसूरत टूरिस्ट अट्रैक्शन के बारे में। दोस्तों, यूँ तो श्रीनगर में और भी कई टूरिस्ट अट्रैक्शन हैं जो कि काफ़ी खूबसूरत हैं, लेकिन हम आपको इस वीडियो में top 10 most beautiful tourist attraction के बारे में बताने जा रहे हैं। तो दोस्तों, वीडियो को मिस मत कीजिएगा, वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। तो चलिए वीडियो को जल्दी ही शुरू करते हैं। नंबर पहला, डल झील। दोस्तों, डल झील श्रीनगर की सबसे पॉपुलर और सबसे खूबसूरत टूरिस्ट अट्रैक्शन है। ये काफ़ी खूबसूरत झील है जहां पर शिकारे चलाए जाते हैं। यहां पर टूरिस्ट काफ़ी इंजॉय करते हैं। ये झील चारों ओर से ऊंचे ऊंचे पहाड़ों से घिरी हुई है। इस झील में फ्लोटिंग मार्केट भी है जो कि इसी झील में बनाई गई एक मार्केट है। यह झील जम्मू कश्मीर की दूसरी सबसे बड़ी झील है। यहाँ पर सबसे ज़्यादा टूरिस्ट आते हैं। और दोस्तों, सर्दियों के टाइम ये झील पूरी तरीके से जम जाती है जो कि काफ़ी यूनिक और काफ़ी खूबसूरत लगती है। इसे जमा हुआ देखने भी बहुत से टूरिस्ट हर साल सर्दियों में यहाँ पर आते हैं। नंबर दो, Hari parbat Fort. दोस्तों, Hari parbat Fort जिसे कोहा इमरान फोर्ट भी कहा जाता है, यह फोर्ट श्रीनगर में है जो कि एक काफ़ी ऊंची पहाड़ी पर बनाया गया एक फोर्ट है। इस फोर्ट से आप पूरी श्रीनगर सिटी का नज़ारा देख सकते हो। इस फोर्ट को दुरानी अंपायर के टाइम बनाया गया था। ये एक हिस्टोरिकल टूरिस्ट अट्रैक्शन है जो कि जबरवान रेंज में है। यहाँ पर बहुत से टूरिस्ट आते हैं और इस फोर्ट पर चढ़ के वो पूरे श्रीनगर सिटी का नज़ारा देखते हैं। नंबर तीन, ShankarAcharya Temple. दोस्तों, ShankarAcharya Temple को जेतेश्वरा टेम्पल भी कहा जाता है। यह मंदिर श्रीनगर में है। यह भगवान शिव का मंदिर है जो कि ज़मीन से लगभग हज़ार फीट ऊंची एक पहाड़ी पर बनाया गया मंदिर है। इस मंदिर से आप पूरी श्रीनगर सिटी का व्यू देख सकते हो जो कि काफ़ी अच्छा लगता है। यह मंदिर कश्मीर के सबसे पुराने मंदिरों में से एक है। यहाँ पर हर शिवरात्रि को बहुत से कश्मीरी पंडित पूजा करने के लिए आते हैं। नंबर चार, Nishat Bagh. दोस्तों, एक मुगल गार्डन है जो कि Dal Lake के ईस्टर्न साइड पर बनाया गया एक गार्डन है। यह कश्मीर का दूसरा सबसे बड़ा मुगल गार्डन है। इस गार्डन को डिजाइन आसिफ खान ने किया था जो कि नूरजहां के भाई थे। ये गार्डन 1633 ईस्वी में बनकर पूरा तैयार हुआ था। इस गार्डन के बीचों बीच एक कैनाल होकर गुजरती है जिसमें बहुत से फाउंटेन्स यानी बहुत से फुहारे लगे हुए हैं। ये फुहारे इस गार्डन को और भी खूबसूरती दे देते हैं। कुल मिलाकर ये एक बहुत ही खूबसूरत गार्डन है जहां पर हर टूरिस्ट जाना पसंद करता है। नंबर पाँच, Pari Mahal. Pari Mahal को परियों का महल भी कहा जाता है जो कि जबरवान माउंटेन रेंज के टॉप पर बनाया गया एक महल है। यहाँ पर सात एक जैसे खूबसूरत गार्डन है। इस महल का स्ट्रक्चर इस्लामिक है। यह जगह काफ़ी हाइट पर है। इस महल के टॉप से आप पूरी श्रीनगर सिटी का नज़ारा देख सकते हो जो कि काफ़ी अच्छा लगता है। इसे 1650 ईस्वी में बनवाया गया था। यह जगह काफ़ी हिस्टोरिकल और खूबसूरत है जिस वजह से यहाँ पर बहुत से टूरिस्ट आते हैं। नंबर छः पर है Shalimar Bagh. दोस्तों, Shalimar Bagh भी एक मुगल गार्डन है जो कि 1619 ईस्वी में जहांगीर द्वारा बनवाया गया एक गार्डन था। यह गार्डन Dal Lake के नॉर्थ ईस्ट में एक चैनल से जुड़ा हुआ है। इस गार्डन को शालीमार गार्डन, फराह बख्श या फयाज बख्श भी कहा जाता है। इस गार्डन में काफ़ी चिनार के पेड़ लगे हुए हैं जो कि इस गार्डन की खूबसूरती काफ़ी बढ़ा देते हैं।
इस गार्डन के बीचों बीच एक आर्टिफिशियल पानी की नहर होकर गुजरती है, जो कि इस गार्डन की खूबसूरती बहुत ज़्यादा बढ़ा देती है, जिस वजह से यहाँ पर बहुत से टूरिस्ट आना पसंद करते हैं और बहुत से लोग यहाँ पर फोटोग्राफी भी करते हैं। नंबर सात, Tulip Garden. दोस्तों, Tulip Garden को Indira Gandhi memorial tulip garden भी कहा जाता है। ये एक बहुत ही खूबसूरत गार्डन है जो कि 2007 में बनवाया गया था। ये पूरे एशिया का सबसे बड़ा Tulip Garden है जो कि लगभग 30 हेक्टेयर में फैला हुआ है। ये गार्डन श्रीनगर की फेमस टूरिस्ट अट्रैक्शन है। इस गार्डन को कश्मीर के फ्लोरिकल्चर को बढ़ाने के लिए बनवाया गया था। ये गार्डन समर्स में बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत दिखता है और यहाँ पर चारों ओर बहुत ही रंग बिरंगे फूल खिलते हैं, जो कि यहाँ आए हुए टूरिस्टों को बहुत ज़्यादा पसंद आते हैं। बहुत से लोग यहाँ पर वीडियोग्राफी और फोटोग्राफी भी करते हैं। नंबर आठ, Dachigam National Park. दोस्तों, Dachigam National Park Srinagar से 22 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है, जो कि Dal Lake की ईस्टर्न साइड पर है। यह नेशनल पार्क 141 स्क्वायर किलोमीटर में फैला हुआ है। यह नेशनल पार्क 1981 को बनवाया गया था। यह नेशनल पार्क कश्मीरी स्टैग के लिए जाना जाता है और यहाँ पर कई और तरह की पक्षियों और जानवरों की प्रजातियाँ पाई जाती हैं। यहाँ के मैदान मोस्टली रंग बिरंगे फूलों से भर जाते हैं और दोस्तों यहाँ पर बहुत से टूरिस्ट इस पार्क को देखने आते हैं। नंबर नौ, Badamwari. दोस्तों ये गार्डन 300 कनाल में फैला हुआ है, जो कि नेचर लवर और फोटोग्राफर्स को काफ़ी पसंद आता है। ये एक हिस्टोरिकल गार्डन है जो कि नाइनटीन सेंचुरी का है। यहाँ पर बहुत से बादाम के पेड़ लगे हुए हैं और दोस्तों जब इन बादाम के पेड़ों पर छोटे छोटे फूल खिल जाते हैं तब ये जगह और भी ज़्यादा खूबसूरत हो जाती है। यहाँ पर आए हुए टूरिस्टों को ये जगह बहुत ही ज़्यादा पसंद आती है और हर साल यहाँ पर बहुत ज़्यादा टूरिस्ट आते हैं। नंबर दस, Chashme Shahi. दोस्तों एक बहुत ही खूबसूरत मुगल गार्डन है जो कि 1632 ईस्वी में बनवाया गया था। दोस्तों ये गार्डन एक कुदरती चश्मे के अराउंड बनवाया गया था। ये एक मुगल गार्डन है जिसे शाहजहां ने बनवाया था। ये गार्डन एक एकड़ में फैला हुआ है। यहाँ पर हर साल एक लाख से भी ज़्यादा विजिटर आते हैं। दोस्तों इस गार्डन का डिज़ाइन भी बाकी मुगल गार्डन के डिज़ाइन के जैसा ही है और दोस्तों यहाँ पर आए हुए लोगों को ये गार्डन बहुत ही ज़्यादा पसंद आता है और यहाँ पर बहुत से लोग फोटोग्राफी और वीडियोग्राफी भी करते हैं। तो दोस्तों ये थी श्रीनगर की 10 सबसे खूबसूरत टूरिस्ट अट्रैक्शन। तो दोस्तों आशा करता हूँ आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ इसे लाइक करें और साथ साथ ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बहुत ही जल्द मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।